हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है best VPN programs for your PC. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कुछ ऐसे कमाल के वीपीएन प्रोग्राम्स जिसके थ्रू आप जो है अपना आईपी एड्रेस चेंज कर सकते हो, अलग-अलग कंट्रीज में आप जाके अपना इंटरनेट वहां का चला सकते हो और बहुत सारे जो अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स होते हैं, वो वेबसाइट्स होते हैं, एप्लीकेशंस होते हैं जो हमारी इंडिया में नहीं चल रहे होते, वो आप वहां पे चला सकते हो। अपना ऑन पेज एसईओ कर सकते हो, ऑफ पेज एसईओ कर सकते हो और अपना इंटरनेशनल ट्रैफिक जो है वहां से ला सकते हो और इसके अलावा अपने वेबसाइट्स को इंटरनेशनली रैंक करवा सकते हो। बहुत सारे कमाल के फीचर्स होते हैं वीपीएन के, तो वो सारी चीज़ें कैसे होती है मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में और आपको पूरा सॉफ्टवेयर जो है चला के दिखाऊंगा, कैसे कनेक्ट करते हैं, आईपी एड्रेस कैसे चेक करते हैं, सही में काम करता है कि नहीं करता है, क्या क्या फीचर्स और उसमें एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं, सब कुछ बताने वाला। और गाइस साथ में एक डिस्काउंट लिंक भी प्रोवाइड करूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जिसके थ्रू परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 70% का डिस्काउंट। तो गाइज लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके वहां से डायरेक्टली परचेस कर सकते हो। दोस्तों इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी कर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो डिस्काउंट लिंक मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं उस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप पहुंच जाओगे इस वेबसाइट पर जो कि है nordvpn.com। तो गाइस यहां पर इस लिंक के थ्रू आने से आपको मिलेगा 68% का डिस्काउंट और साथ में 2 ईयर प्लान के साथ आपको मिलेगा 3 मंथ्स एक्स्ट्रा। जो मैंने अपना प्लान ले रखा है वो है 2 साल का, तो उसके साथ मुझे 3 मंथ्स का एक्स्ट्रा भी मिला है, ठीक है। और मैंने एक वीडियो बनाया जिसके अंदर मैंने आपको पूरा परचेज करने का जो प्रोसेस रहता है वो मैंने आपको बताया भी है, ठीक है। तो चलिए मैं एक बार आपको दिखा देता हूं how to you, how to buy VPN, ठीक है। ये हमारा कीवर्ड है और इसमें आप ये देख सकते हो ये वाला वीडियो जिसमें 372 व्यू है, 3 हफ्ते पहले मैंने इसको अपलोड किया था, ठीक है। तो इस पे अभी हो सकता है अगर जब आप देख रहे होंगे तो शायद ज्यादा व्यूज होंगे और 3 वीक्स की जगह दूसरा कुछ लगा होगा, लेकिन हाँ ठीक है, वीडियो यही रहेगा। और इसके अंदर मैंने आपको पूरा तरीका बताया कि आप कैसे परचेस कर सकते हो, आपको 3 मंथ्स फ्री वगैरह कैसे मिलता है, सारा प्रोसेस इस वीडियो में। तो इस वीडियो का भी लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप डायरेक्टली इस वीडियो को प्ले करके देख पाए, या फिर आप अपने आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं हाउ टू बाय वीपीएन और आपको ये मेरा वीडियो मिल जाएगा। तो इसमें आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मैंने बताया हुआ है। अब गाइस आप जब आप ओपन करोगे तो आपको ये जो सेक्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे लिखा हुआ प्रोटेक्टेड, ठीक है, आपके केस में अनप्रोटेक्टेड लिखा हुआ आएगा। क्यों, मैं आपको उसका रीजन बताता हूं। और यहां पर जो आपको आईपी एड्रेस शो हो रहा है, आपको यहां पे कोई दूसरा आईपी एड्रेस शो होगा जो कि आपका आईपी एड्रेस होगा, आपके इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का नाम यहां पर लिखा हुआ आएगा और अनप्रोटेक्टेड लिखा हुआ आएगा। क्यों? क्योंकि आपका जो है वीपीएन से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। तो आप कौन सा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर यूज कर पा रहे हो ये लोगों को पता लग सकता है, आपका आईपी एड्रेस लोगों को पता लग सकता है, ठीक है। सारी चीजें जो है आप लोग जो है वो देख सकते हैं आपके केस में। जैसे ही आप NordVPN कनेक्ट कर देते हो, जैसे कि मैंने यहां पर कनेक्ट करके रखा हुआ आइसलैंड से, ठीक है, तो आप देख सकते हो ये मेरा आईपी एड्रेस यहाँ पर शो कर रहा है। ठीक है, अब इस आईपी एड्रेस को आप देखना, ध्यान से देखना इस आईपी एड्रेस को four forty five point one fifty five point forty two point two four. ठीक है, तो अब मैं क्या करूंगा, इसको किसी दूसरे देश से कनेक्ट करूंगा और उसके बाद हम देखेंगे कि आईपी एड्रेस चेंज होता है कि नहीं होता है। तो मैं अभी इसको एस्टोनिया से कनेक्ट कर दिया मैंने। ठीक है, अब मैं इस पेज को रिफ्रेश करने वाला हूं तो ये वाला आईपी एड्रेस चेंज हो जाएगा, आईएसपी चेंज हो जाएगा और प्रोटेक्टेड जो है वो प्रोटेक्टेड ही रहेगा। तो हम चेक कर लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हो आईपी एड्रेस चेंज हो चुका है, यहाँ पर आईएसपी का नाम चेंज हो गया है और यहाँ पर प्रोटेक्टेड लिखवा रहा है। लेकिन आपके केस में क्योंकि आपने NordVPN से कनेक्टेड नहीं कनेक्ट नहीं किया होगा तो इस वजह से आपको जो है यहाँ पर प्रोटेक्टेड लिखा हुआ नहीं आएगा, अनप्रोटेक्टेड लिखा हुआ, क्योंकि आपको जो एक्चुअल आईपी एड्रेस है ना वो वहां पर शो हो रहा होगा। ठीक है, तो इसलिए वो प्रोटेक्टेड लिखा हुआ नहीं आएगा। तो इसका मतलब ये है कि आप, आपको बहुत सारे लोग ट्रैक कर सकते हैं। जब आपके पास वीपीएन नहीं होता है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो आईपी एड्रेस है वो सबको पता चल रहा है। यानी कि कैसे चीजें काम करती हैं मैं आपको बताता हूं। देखो, आपने मान लो कि फॉर एग्जांपल मैं अभी यहां पर ओपन कर दूंगा Facebook, ठीक है, चलो छोड़ो फेसबुक छोड़ते हैं, हम ओपन करते हैं फ्लिपकार्ट। ओके, तो मैं यहां पर फ्लिपकार्ट ओपन कर दूंगा। तो अब होगा क्या, इसमें एक्चुअली चीज होती क्या मैं आपको बताता हूं। अब मान लो कि कोई ये जानना चाह रहा है कि इस महीने कितने लोगों ने फ्लिपकार्ट ओपन किया है, कौन-कौन से लोकेशन से यूज ओपन किया है, ठीक है, और ओपन करने वाले लोगों का आईपी एड्रेस क्या है। ये ट्रैक हो सकता है, ये बहुत ही आसानी से ट्रैक हो सकता है अगर वीपीएन नहीं होता, क्योंकि आपके लैपटॉप से ये रिक्वेस्ट गई है फ्लिपकार्ट डॉट कॉम पे और वहां से आपको जो है ये वेबसाइट नजर आई है। ठीक है, तो इससे क्या होता है कि एक तो फ्लिपकार्ट कंपनी खुद ट्रैक कर सकती है आपको, क्योंकि उनके लिए तो बहुत आसान है कि कहां से आईपी, कोई कौन से आईपी एड्रेस से आया हुआ है, ठीक है, रिक्वेस्ट आया और वहां पर शो कर, उनके लिए तो बहुत आसान है। अब मान लो कोई गवर्नमेंट एजेंसी है, वो भी चेक करना अगर चाहते हैं, ठीक है, कि इस साल इस वेबसाइट को कितने लोगों ने ओपन किया है, ठीक, कौन कौन लोगों ने ओपन किया, वो पता कर सकते हैं आराम से। ठीक है, क्या करना होता है, आपका जो आईएसपी यहां पर लिखा हुआ आता है, मतलब आप हो सकता है आपका नेट जियो से चल रहा होगा, एयरटेल से चल रहा होगा, वी, वी आई चल रहा होगा, या फिर जो लोकल सर्विस प्रोवाइडर, बहुत सारे लोकल सर्विस प्रोवाइडर है, जैसे अगर मुंबई में अगर हम बात करें तो हैथवे, ठीक है, एक बहुत ही पॉपुलर सर्विस प्रोवाइडर है, तो उनके कंपनी से कांटेक्ट करेगी गवर्नमेंट और आपका एड्रेस निकाल लेगी और सिंपली आपके घर पे पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि आपके आईएसपी के पास तो आपका एड्रेस है और आपके आईएसपी के पास आपका आईपी एड्रेस भी है, सब कुछ पता है। आपके आईएसपी के पास आप कौन कौन सा वेबसाइट ओपन कर रहे हो उसका पूरा लिस्ट है, कितने टाइम पर उस, कितने टाइम तक आप उस वेबसाइट पर रहते हो उसका पूरा लिस्ट रहता है, और कौन से टाइम पे आप ओपन करते हो, कौन से टाइम पे आप बंद करते हो, कितने देर तक आपने उसमें क्या क्या किया, सब कुछ आपके इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के पास होता है। लेकिन जैसे ही आप वीपीएन कनेक्ट करते हो फिर आपके आईएसपी के पास कोई डिटेल नहीं होता है, सरकार के पास कोई डिटेल नहीं होता है, क्योंकि आपके आईपी एड्रेस से
वो चीज पूरी तरीके से हट जाती है, आपका आईपी एड्रेस चेंज हो जाता है। आप अभी एस्टोनिया से, अभी मैं एस्टोनिया से कुछ भी सर्च करूंगा ना यहां पर, मेरे आईएसपी को पता नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि उन, उन्होंने जो सर्विस दिया है उनके सर्विस के थ्रू जो मेरा आईपी एड्रेस है उससे तो मैं ओपन कर ही नहीं रहा हूं ना, मेरा आईपी एड्रेस चेंज हो चुका है। बता देता हूं मैं आपको, what is my IP address. हालांकि आईपी एड्रेस तो आपने देख लिया इस साइट पे, यहां पर जो है ये है, लेकिन एक वेबसाइट है जहां पर आप इसको चेक कर सकते हो कि आपका आईपी एड्रेस कौन सा है। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो मेरा आईपी एड्रेस यहां बता रहा है, रीजन हरजुमा, एस्टोनिया, सिटी टैलिन, ठीक है, जबकि मैं इंडिया में हूं, है ना। तो ये जो चीजें होती है ना, इसका बहुत बड़ा फर्क पड़ जाता है। ये जो है कभी भी कोई भी ट्रैक नहीं कर सकता, आपका आईएसपी भी ट्रैक नहीं कर सकता, कोई भी इसे ट्रैक नहीं कर सकता। सिंपल सा सिस्टम है वीपीएन, और अगर कोई इस चीज को किसी हद तक ट्रैक कर भी सकता है तो वो है सिर्फ और सिर्फ वीपीएन कंपनी, सिर्फ और सिर्फ वीपीएन कंपनी। और वो भी अच्छी वीपीएन कंपनीज का एक बेसिक सा एक रूल होता है जिसकी वजह से वीपीएन कंपनीज इस दुनिया में चल रही है कि हम हमारे यूजर्स का डाटा किसी के भी साथ शेयर नहीं करेंगे, खास करके गवर्नमेंट के साथ तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। हालांकि गवर्नमेंट क्या, किसी के साथ भी और किसी को तो ट्रैक देने की जरूरत ही नहीं है, और अगर कोई मांगता है तो गवर्नमेंट मांगती है और गवर्नमेंट को तो देते ही नहीं है, ठीक है। और इसी वजह से आपको पता होगा पिछले साल हमारे इंडियन सरकार ने हर वीपीएन कंपनी को बोला था अगर आपको इंडिया में काम करना है तो आपको डाटा हमको देना पड़ेगा। तो अच्छी अच्छी जो कंपनी जैसे कि NordVPN है, एक्सप्रेस वीपीएन है, इन सब ने ये बात सुनते ही इंडिया छोड़ दिया, इंडिया में से अपने सर्वर्स हटा दिए। क्यों हटाए? क्योंकि इंडिया में वो रख, सरकार रखने नहीं देगी, ठीक है, और इंडिया में अगर रखते हैं तो सरकार को डाटा देना पड़ेगा। तो अच्छी कंपनीज ने क्या किया, इंडिया में से अपना सर्वर हटा दिया, ठीक है। तो वर्चुअली चला रहे हैं, वो एक अलग बात है, उनके वहां पर रख के, कनाडा वगैरह में रख के वर्चुअली चला रहे हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन इंडिया से फिजिकल सर्वर जो है वो हटा दिए गए हैं ताकि इंडिया को डाटा ना देना पड़े। तो ये एक बहुत ही अच्छा काम किया है वीपीएन, क्योंकि वीपीएन का मतलब ही ये होता है कि डाटा किसी को नहीं मिलेगा। अगर वीपीएन ने डाटा कलेक्ट करके सरकार को दे दिया तो वीपीएन का मतलब ही क्या रह गया? वीपीएन क्यों परचेस करे यूजर, यूजर क्यों खरीद रहा है वीपीएन? ताकि उसका डाटा किसी के पास ना जाए, ठीक है। थोड़े और एक्स्ट्रा फीचर्स भी है जो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन जो मेन जो पर्पस क्या रहता है वीपीएन का कि डाटा किसी को नहीं मिलना चाहिए, हम चाहे कुछ भी करें, ठीक है। हम नहीं चाहते कि हमारा डाटा किसी तक पहुंचे, हम कोई गलत काम नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी हम नहीं चाहते कि हमारा डाटा किसी तक पहुंचे, कोई हमें ट्रैक करे। ट्रैक करने का मतलब ये होता है कि हमारे साइट में जो एड्स वगैरह आते हैं, हम फ्लिपकार्ट ओपन करेंगे, फ्लिपकार्ट में कोई जूते वगैरह हम चेक कर लेंगे तो पूरे दिन हमें जूतों का एड दिखता दिखता रहेगा। कैसा दिख रहा है? क्योंकि हमें ट्रैक किया गया है, इसीलिए वो एड हमें बार बार दिख रहा है। हमको नहीं देखना जूते का एड, तो क्या कर सकते हैं, वीपीएन कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें होती है। आपने कभी भी नोटिस किया होगा फ्लिपकार्ट अमेज़न से अगर आपने कोई जूता चेक कर लिया, कोई टी शर्ट देख लिया, पूरे दिन आप जो भी साइट पे जाओगे हर साइट पे आपको जूते का ऐड दिखेगा। यूट्यूब पे जाओगे तो आपको जो वीडियो ऐड आएगा वो जूते का होगा, ठीक है। मतलब पूरे दिन आपको वही चीज दिखाई जाएगी, दिखाई जाएगी कंटिन्यूसली, एक एक महीने तक दिखाई जाती है आपको। क्यों? ताकि अगर आप भूल गए हो खरीदना तो वो आप खरीद पाओ। तो इसलिए ठीक है, मतलब यही चलता है बिजनेस, यही चलता है। मैं खुद भी इस तरीके के एडवर्टाइजमेंट्स करता हूँ, ठीक है। लेकिन जो लोग नहीं चाहते ऐसे एडवर्टाइजमेंट्स देखना तो उनके लिए जो है वीपीएन एक अच्छा ऑप्शन होता है, ठीक है। और इसके अलावा वीपीएन का एक और फायदा रहता है कि अगर मान लो कि आप नेटफ्लिक्स वगैरह देखते हो तो आपके कंट्री में कुछ ऐसे मूवीज होंगे, कुछ ऐसे वेब सीरीज होंगे जो बैन्ड हो गए, ठीक है, जो आप नहीं देख सकते, लेकिन आपने तो पे किया है ना नेटफ्लिक्स को, तो आपका तो हक बनता है देखना, चाहे आपके कंट्री में बैन हो नहीं हो, आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, आपको सारे के सारा जो है वो आपको देखना है, मतलब देखना है, ठीक है। मतलब अगर नेटफ्लिक्स में अगर कोई एक मूवी है जो हमारे कंट्री में, हमारे इंडिया में मान लो कि बैन कर दिया गया, लेकिन आप उस मूवी को देखना चाहते हो तो आपका देखना आपका हक बनता है, ठीक है, क्योंकि आपने पे किया है, इसलिए कह रहा हूं, आपने पे किया है, आपने अपने जेब से पैसा निकाला है, तो आपका हक बनता है कि आप उसको देखो, ठीक है। कंट्री बैन कर सकती है, लेकिन आपको अगर यूज करना है तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो वीपीएन कनेक्ट करके आप पबजी खेल सकते हो, जो भी एप्लीकेशंस इंडिया में रन नहीं होते उन सबको आप रन कर सकते हो। हालांकि बहुत सारे एप्लीकेशंस तो मैं रेकमेंड नहीं करूंगा जो इंडिया ने बैन किए, जो चाइनीज एप्लीकेशन बहुत सारे जो होते हैं वो मैं रेकमेंड नहीं करता हूं, लेकिन there should be an option, ठीक है, कि अगर आप करना चाहो तो आप कर सकते हो वीपीएन का यूज करके, ठीक है। तो इसीलिए वीपीएन का यूज किया जाता है। अगर ऐसे में डाटा कंपनी सरकार को देती है तो फिर क्या मतलब? तो इन कंपनियों ने देने से इनकार कर दिया और इन लोगों ने इंडिया से सर्विस बंद कर दी। इंडिया से सर्विस बंद करने का मतलब ये नहीं है कि आप इंडिया में NordVPN खरीद नहीं सकते हो, आप इंडिया में NordVPN यूज, मैं कर रहा हूं ना यूज, मैंने आपके सामने यहाँ पर जो है अलग अलग कंट्री से मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, देखिए मैं फ्रांस से कनेक्ट कर रहा हूँ, हो रहा है नहीं, सब चीजें बढ़िया चल रही है, मेरा सारा काम बिल्कुल बढ़िया मस्त तरीके से चल रहा है, ठीक है। इंडिया में बस सर्वर्स नहीं रखे, उससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है। इंडिया में सर्वर्स नहीं रखे उससे वीपीएन यूज करने वालों को कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। बस ये है कि फिजिकली इंडिया में सर्वर नहीं रखे, बस वो चीज है। और ना ही इससे हमारे इंटरनेट की स्पीड को कोई फर्क पड़ता है। मैं आपको स्पीड चेक करा देता हूं स्पीड टेस्ट डॉट नेट पे, इसमें अपना स्पीड चेक करा देता हूं, क्योंकि ये सब चीजें जो है एक्चुअल रिव्यू होता है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए आप गो पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे लाओ, और आप देख सकते हो इंटरनेट की स्पीड जो है 100 एमबीपीएस तक जाने वाली है, 86 90 86 90। अगर ये इंटरनेट की, अगर हम वीपीएन कनेक्ट नहीं करते तो इसकी स्पीड 120 130 तक जाती है। वीपीएन कनेक्ट करने के बाद भी ये देखिए 116 तक की स्पीड जो है हमें मिल रही है, ठीक है। और अपलोड की अगर हम बात करें तो अपलोड में तो हमें और भी ज्यादा मिल रही है, ठीक है। अगर वीपीएन कनेक्ट नहीं करते तो इतना स्पीड अपलोड में नहीं मिलता, वीपीएन कनेक्ट करने के बाद अपलोडिंग की स्पीड तो और ज्यादा दिखा रहा है, ठीक है। तो ये जो है वीपीएन में हमारी स्पीड भी कम नहीं होती। इंडिया में सर्वर नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि हमारी स्पीड कम कर देंगे, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, सब कुछ वर्चुअली काम कर रहा है अच्छी तरीके से, ठीक है। तो आप जो है डिस्काउंट में दिए गए डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में दिए गए जो डिस्काउंट लिंक का यूज करके आप जो है परचेस करते हो, आपको 68% का डिस्काउंट मिलेगा और 3 मंथ्स का एक्स्ट्रा जो है आपको वीपीएन भी मिल जाएगा। अब गाइस ये करता क्या है, एक तो देखो मैलवेयर प्रोटेक्शन करता है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर एक फीचर होता है इनबिल्ट फीचर जो मैलवेयर प्रोटेक्शन का, वो आपको मिल जाता है। ट्रैकर ब्लॉकर जो कि वीपीएन का काम है, और एड ब्लॉकर अगर आप यूज करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। जैसे कि मैं अगर आप बताऊं यहाँ पे तो सारे फीचर्स यहाँ मिल जाते हैं। ये देखिए थ्रेट प्रोटेक्शन है, फाइल प्रोटेक्शन भी अगर आप ऑन करना चाहते हो कर सकते हो, वेब प्रोटेक्शन, कोई भी अनवांटेड मैलवेयर वगैरह कुछ भी, मैंने इसे ऑन नहीं किया है अभी, ठीक है, तो मैं अगर चाहूँ तो इसे ऑन कर सकता हूँ। अगर मैं मान लो कि इसे टर्न ऑन कर देता हूँ तो ये जो है ये ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद ये जो फाइल प्रोटेक्शन है ये भी मैं चाहूँ तो ऑन कर सकता हूँ, हालांकि मुझे इसकी जरूरत नहीं है, मैं इसका वो यूज नहीं करता हूँ। मेरा यूज है एसईओ करना, सीधी सी बात है, मैं वेबसाइट्स की रैंकिंग करवाने के लिए एसईओ करता हूँ, ठीक है। तो एसईओ करने के लिए जो मैं यूज करता हूँ वो है वीपीएन। मेरे लिए वीपीएन का और कोई ना तो नेटफ्लिक्स के लिए मैं ऐसे यूज करता हूँ, ना मैं किसी और चीज के लिए यूज करता हूँ। मेरा सीधे सीधे बात है, मैं लोगों के वेबसाइट्स को रैंक करवाता हूँ, तो अलग अलग कंट्रीज में उनकी वेबसाइट्स की रैंक क्या है मुझे चेक करना होता है, तो चेक करने के लिए मेरे पास वीपीएन होना जरूरी है, ठीक है। ये एक ऑप्शन है। इसके अलावा अगर हम मैं देखूं इसको मेशनेट, मेशनेट एक बहुत ही कमाल का फीचर है। अगर दो आपको देखो छह डिवाइस में आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है, मोबाइल हो चाहे लैपटॉप हो कंप्यूटर हो, जिसमें आप यूज करना चाहो कर सकते हो, छह डिवाइस में आप यूज कर सकते हो। अगर मान लो कि एक लैपटॉप से दूसरे लैपटॉप में आपको कोई फाइल भेजना है, ठीक है, तो बहुत ही फास्ट तरीके से आप भेज सकते हो। मेशनेट से आपको सिर्फ एक बटन दबाना है, एक पीसी से दूसरे पीसी में आपका डाटा पहुंच जाएगा, चाहे इमेजेस हो, वीडियोस हो, कोई भी फाइल्स वगैरह आप भेजना चाहते हो तो मैश, कोई केबल नहीं चाहिए, ब्लूटूथ नहीं चाहिए, कुछ भी अलग डिवाइसेस नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ NordVPN के मैश नेट्स को आपको लिंक कराना है, लिंक करा के आप ये चीज आराम से कर सकते हो। ये, ये बहुत अच्छी बात है। डार्क वेब मॉनिटर ये आप कर सकते हो, ठीक है। तो मेनली जो वीपीएन का जो हमारा काम है वो ये रहता है। अब इस वीपीएन में हमें और क्या क्या फीचर्स मिलते हैं वो दिखा देता हूं मैं आपको। यहां पर क्या आता है कि आपको ऑनियन ओवर वीपीएन, ये सारे फीचर्स जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। ऊपर आते हैं, देखो एक तो आपको मिलता है dedicated IP, double VPN. Double VPN का मतलब ये होता है कि आपने अभी जैसे कि मैंने फ्रांस पे कनेक्ट कर रखा है, अगर डबल डबल वीपीएन पे मैं क्लिक कर दूं, सॉरी मैंने डायरेक्टली कर दिया, तो क्या हो रहा है, मेरे आईपी एड्रेस जो कि इंडिया में, वो पहले स्विट्जरलैंड से कनेक्ट होता है, स्विट्जरलैंड के थ्रू स्वीडन पे कनेक्ट होता है। अगर मान लो कोई ट्रैक करता भी है कि हाँ चलो बंदा स्वीडन में है, स्वीडन से स्वीडन मतलब स्वीडन पे से कनेक्ट किया कहां से, तो बताएगा स्विट्जरलैंड, है ना। तब भी एक्चुअल में इंडिया में बैठे कनेक्ट किया गया ये किसी को पता नहीं चलेगा। तो हालांकि इतना भी पता करना बहुत मुश्किल है, लेकिन मान लो कि अगर बहुत कमाल का हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर लेकर कोई बैठ गया, ठीक है, तो उस तरीके से अगर कोई पता करने की कोशिश भी कर ले तब भी स्विट्जरलैंड तक ही पता किया जा सकता है। तो इसीलिए डबल वीपीएन का दो। ऑफस्केटेड सर्वर से ऑनियन और रिपीट और टॉर ब्राउजर जो यूज करते हैं उनके लिए ऑनियन और वीपीएन दे रखा है।
ठीक है। ऑफस्केटर सर्वर्स दे रखे हैं, ये बाहर की कंट्रीज के लिए वगैरह यूज ज्यादा होता है, हमारे इंडिया में इसका यूज कम किया जाता है, ठीक है। और पी टू पी भी है। तो ये सारे सर्विस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो मेनली जो मेरा यूज रहता है वो सिंपली ये है, मैं डायरेक्टली कनेक्ट करता हूँ, ठीक है। मुझे कोई गलत काम तो करना है नहीं, तो सीधी सी बात है, मुझे मैं डायरेक्टली अलग अलग कंट्रीज में कनेक्ट करता हूँ, और वो भी सारे कंट्रीज मेरे काम नहीं आते हैं। यूएस, यूके, कनाडा, नीदरलैंड्स, ये कंट्रीज जो है वो मुझे सबसे ज्यादा काम आता है, क्योंकि इन्हीं जगहों पर सबसे ज्यादा ट्रैफिक की रिक्वायरमेंट होती है क्लाइंट्स को। तो क्लाइंट्स को, क्लाइंट्स की वेबसाइट से उनको वहां पे रैंक कराना होता है, और अगर रैंक कराने के बाद रैंकिंग कभी चेक करना हो, मुझे चेक करना हो, क्लाइंट्स को चेक करवाना हो, तो उस चीज में वीपीएन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मेरे लिए NordVPN बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, काफी अच्छी स्पीड है, मैंने आपको चेक करा दिया। तो ये इसके सारे फीचर्स है। सिंपली डिस्कनेक्ट करना है तो इस पे हमने डिस्कनेक्ट पे क्लिक कर दिया, तो ये हो गया डिस्कनेक्ट, ठीक है। कनेक्ट करना है तो क्विक कनेक्ट करें, किसी भी कंट्री से कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आपको चाहते हैं किसी पर्टिकुलर कंट्री में जाकर कनेक्ट करना है, जैसे कि यूएस में जाएंगे हम, तीन डॉट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर अलग अलग सिटीज है यूएस में, जो अलग अलग यूनाइटेड स्टेट्स हैं, ठीक है। तो सारे स्टेट्स की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। अभी जैसे मुझे मियामी से कनेक्ट करना है तो मियामी पे क्लिक कर दूंगा और मियामी पे ये कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है, कनेक्ट हो गया। अब मान लो कि मियामी में भी बहुत सारे सर्वर्स हैं, NordVPN हमें लगभग 6000 के 5800 सर्वर्स प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। अब मुझे चाहिए यहां पर मियामी के अंदर ही बहुत सारे सर्वर्स होते हैं, वो सारे सर्वर्स की लिस्ट निकालनी है, तो कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर ये जो ऑप्शन आपको मिलता है सर्च का, इस पर क्लिक करेंगे और यहां पे टाइप कर देंगे हैश। हैश टाइप करते ही यहां पर आप देख सकते हो सारी लिस्ट आ जाती है, ठीक है। ये यूनाइटेड स्टेट्स में जितने भी सर्वर्स हैं उन सभी की लिस्ट यहां पर आ गई है, ठीक है। तो यहां पर हम जो है जो भी हमारी जगह चाहिए हम यहां से कनेक्ट कर सकते हैं। ये सारे सर्वर्स की लिस्ट है, ये यूके में है, ठीक है। और यूनाइटेड स्टेट्स की लिस्ट अलग से आएगी, ये देखिए नीचे सारा यूनाइटेड स्टेट्स की लिस्ट आ रही है। तो इनमें से अलग अलग सर्वर से आप कनेक्ट कर सकते हो, हर रोज अलग अलग सर्वर पे आप कनेक्ट करके इसको यूज कर सकते हो। डेली एक सर्वर यूज करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इनके मर्जी से भी यूज करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपको जो सर्वर यूज करना है, आपको बस नंबर याद रखना है कि आपने कल कौन सा यूज करा, वो कहीं भी आप नोट डाउन कर सकते हो आराम से, ठीक है। मैं भी यही करता हूँ। तो इस तरीके से जो है आप easily country to country VPN connect कर सकते हैं। वहां का जो भी आप रैंकिंग वगैरह चेक करना चाहते हो, अगर आप एक एसईओ एक्सपर्ट है तो आप वो कर सकते हैं। अगर आपको नेटफ्लिक्स पे अलग अलग जगहों के जो वेब सीरीज है, मूवीज है, वो सब आप देखना चाहते हो, आप ये कर सकते हो। तो सारे फीचर्स यहाँ पर अवेलेबल है। तो मुझे तो NordVPN बहुत ज्यादा पसंद है, तो गाइज इसीलिए मैं आपके साथ भी सजेस्ट कर रहा हूँ। और लिंक डिस्क्रिप्शन में जो डिस्काउंट लिंक है उसके थ्रू आप जाकर परचेस कर सकते हैं, सबसे परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो में कुछ भी और एक्स्ट्रा जानना हो तो आप मुझे कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं। क्या पता कोई कोई चीज मैं स्किप कर गया हूं तो। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि जब भी मैं कोई भी ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो से इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं, उससे मेरे आने वाले हर वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।